ओ हेलो भाई, इधर नीचे नीचे करो ना कैमरा, इधर हूं मैं। देखा आपने, हर बार मेरे साथ ऐसा ही होता है, सब कुछ मेरे सर के ऊपर से निकल जाता है। पर मैं भी ना थोड़ा ज़िद्दी हूँ, हाइट थोड़ी नीची है तो क्या हो गया, ऊंची छलांग मार के मनचाही चीज़ पकड़ ही लेता हूँ। नमस्कार भाई और बहन, नमस्कार भाई और गर्ल्स, मेरा नाम है vibhu varshney और आप लोग मेरे को guddu bhaiya नाम से भी जानते हो। और जो लोग मुझे नहीं जानते तो कंफ्यूज मत होना उन मिर्ज़ापुर वाले guddu bhaiya से। हालांकि हम दोनों दिखने में लगभग सेम है, पर अगर आप थोड़ी बारीकी से और गौर फरमाएंगे ना तो एक आध अंतर तो मिल ही जाएगा। जैसे वो कद में लंबे हैं और मैं थोड़ा ज़्यादा क्यूट हूँ। पर सवाल ये है कि जैसा मैं आज हूँ, क्या मैं हमेशा से ऐसा था? क्योंकि तब में और अब में ये फ़र्क है कि तब लोग मेरा मजाक उड़ाते थे, मुझ पे हंसते थे मेरे बोनेपन पे, और आज मैं उन्हें हंसाता हूँ। अपनी भाग दौड़ बड़ी ज़िंदगी में वो मेरी वीडियोस देखते हैं और अपने चेहरे पे मुस्कान लाते हैं। आज मेरा YouTube Channel है जिसपे मेरे 1 Million subscribers हैं। मैंने movie करी है, TV ad करा है, गाने करे हैं। पर सवाल ये है कि मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा? एक 3 फुट 11 इंच के लड़के ने ये कैसे मुमकिन करा? आइए आपको बताता हूँ। मैं दिल्ली से हूँ और दिल्ली में मैं Lakshmi Nagar में रहता था। वहाँ पे बहुत अच्छी ज़िंदगी थी, मतलब पापा ने हमें खूब ऐशो आराम दिए हैं, खूब सारे घर थे, करीबन 3 या 4 घर थे हमारे, और बढ़िया ज़िंदगी चल रही थी। पर अचानक से कुछ ऐसा हुआ कि सब कुछ ख़त्म हो गया। Lakshmi Nagar के अपने घर को छोड़ के हम आ गए किराए के घर पे, सब कुछ ख़त्म। जे एंड के ब्लॉक गए, फिर वहाँ से किराए से हट के दूसरे घर पे गए जितान नगर, और वहीं किराए के घर से मैं अपने स्कूल जाता था। स्कूल में सीन ऐसा था कि मैं खूब मज़े करता था अपनी क्लास में, पर वो जो रास्ता था ना मेरे घर से स्कूल जाने का, उससे मैं डरता था, क्योंकि उस रास्ते में मुझे बहुत सारे लोग मिलते थे जो मेरे को देख के हंसते थे, मेरे बोनेपन का मजाक उड़ाते थे कि वो देखो बोना जा रहा है। मतलब स्कूल में ऐसा सीन था कि हर रात सोने से पहले जब अकल नहीं थी, ऊपर वाले को कोस के सोता था कि क्यों मैं ही क्यों, क्यों बनाया मुझे ऐसा, क्या बिगाड़ा था मैंने? क्योंकि हर जगह तो मजाक ही उड़ रहा है। जहाँ कहीं किसी गली से गुजर जाओ, किसी ना किसी बच्चे की आवाज़ आ ही जाती थी, ओए बोने, ओए गिट्ठे। तो बहुत दुख होता था। पर मैं खुश हूँ कि मेरी क्लास में मेरे दोस्त ऐसे नहीं थे। वहाँ पे मैं खुल के मजाक करता था और यही रीज़न है कि मैं अपनी क्लास में एक कंफर्टेबल एनवायरनमेंट में था। मस्ती मजाक करता था, लोगों को हंसाता था, लेकिन वो मैं बस अपने 4 दोस्तों के बीच था, मैं अभी ओपन अप नहीं था। तो इन जनरल मैं एक इंट्रोवर्ट और अंडर कॉन्फिडेंट लड़का था जो बस अपने 4 दोस्तों के सामने खुला हुआ था। और ये जो जोक्स वगैरह मारता था ना, ये मैंने देखा और सीखा मूवीज़ से। जो कॉमेडी मूवीज़ होती है ना बॉलीवुड की, उन्हें देख के मेरे अंदर ह्यूमर डेवलप हुआ। पर असल ज़िंदगी में इस ह्यूमर का क्या ही फ़ायदा जब तक मैं अपने आप को एक्सेप्ट ही ना कर पाऊँ। क्योंकि जब भी कोई मेरा मजाक उड़ाता था तो मेरे को बहुत दुख होता था। और पता है सबसे ज़्यादा दुख कब होता था? जब मैं अपनी माँ के साथ रास्ते में जा रहा होता था, कोई रैंडम बच्चा मेरे को बोना बोल देता था।
क्योंकि मुझे पता है जितनी तकलीफ मुझे होगी उससे कहीं ज़्यादा बुरा मेरी माँ को लग रहा होगा उस वक्त। आप यकीन नहीं मानोगे, जब मैं रास्ते में चलता था और मान लो आगे राइट साइड पे चार बच्चे खड़े हैं जो मेरा मजाक उड़ाने के लिए तैयार हैं, तो मैं दिखूँ ना उन्हें, वो आई कांटेक्ट ना बन पाए, तो मैं अपनी माँ के पीछे छुप के चलता था ताकि मैं उन्हें दिखूँ ना, फिर वो मेरी माँ के सामने मजाक ना उड़ाएं। अब माँ तो माँ होती है, उससे थोड़ी कुछ छुपता है। ऐसे माँ के पीछे छुप के चलना एक बार हुआ, दो बार हुआ, दस बार हुआ। ग्यारहवीं बार जब मैं ऐसे छुप के चला तो थोड़ा आगे जाके माँ ने मुझसे पूछा कि बेटा कब तक ऐसे छुप छुप के चलेगा? बस वो एक सवाल मेरी आंखों में आंसू रह गया। मैंने फटाफट उसे पूछा कि माँ को पता ना चले कि मैं रो रहा हूँ, लेकिन दिल पूरा फट चुका था। घर गया, खुद को बाथरूम में बंद करा और खूब फूट फूट के रोया। उस रात जितने आंसू बहे ना, वो सब सिखा गए। थोड़ा और सोचा तो पता चला कि यार चूहा बोरी उठा नहीं सकता तो क्या हुआ, फाड़ तो सकता है। हाइट मैटर नहीं करती, जंगल का राजा शेर होता है, जिराफ नहीं। मैटर करती है आपकी कैपेबिलिटीज। और वैसे भी सोच छोटी हो उससे बेहतर है इंसान छोटा हो। ऊंचाइयां छूने के लिए ऊंचा होना ज़रूरी नहीं। तो उस रात मैंने ठान लिया था कि मुझे कुछ अलग करना है। भगवान ने मेरे को ज़मीन पे भेजा है तो कुछ तो पर्पस होगा ना। अब मेरा काम था वो पर्पस ढूंढना। स्कूल टाइम पे मेरे को एक्टिंग की चुल लग गई थी, और भला क्यों नहीं लगेगी, क्लासेस छोड़ने को मिलती थी ना कि इसको ज़रा जाने दो, थिएटर प्रैक्टिस करवानी है, तो उसमें और मज़ा आता था। इंट्रोवर्ट में अभी भी था, क्योंकि जो मैं प्रैक्टिस करता था, परफॉर्मेंस करता था, अपने यार दोस्तों के बीच ही करता था, पर मज़ा आता था। तो मेरे को वहाँ से किक मिली, एक्टिंग करने की चुल मिली। बाकी मेरे छोटे छोटे एम होते थे, जैसे अगर मैं सिक्स क्लास में हूँ तो मेरा एम है कि सिक्स क्लास पास करनी है, सेवन्थ क्लास में हूँ तो एम है कि सेवन्थ क्लास पास करनी है। लेकिन जो मेन स्ट्रगल आया वो आया जब मैं इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में आया और मैंने साइंस ली। मतलब सीन ऐसा था कि मैंने साइंस ली और साइंस ने मेरी ली, कुछ समझ ही नहीं आ रहा, पढ़ाई नहीं हो रही, सब कुछ सर के ऊपर से जा रहा। मतलब आप मानोगे नहीं, इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में इलेवेंथ पूरा और ट्वेल्थ के प्री बोर्ड तक मैं बस तैंतीस नंबर पे ही पास होता था जैसे तैसे। प्री बोर्ड में तो फेल ही हुआ हूँ। लेकिन फिर ट्वेल्थ प्री बोर्ड्स के बाद एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जिससे मेरे ट्वेल्थ फाइनल में बहुत अच्छे नंबर आ गए। हुआ ऐसा कि क्रिसमस सेलिब्रेशन था नेक्स्ट डे, तो एक दिन पहले टीचर ने पूछा कि बताओ बच्चों सेलिब्रेशन में कौन सा केक लेकर आओगे। कोई बोलता चॉकलेट, कोई बोलता पाइनएप्पल, मैं मजे लेता था। तो मैंने बोल दिया सर कद्दू फ्लेवर केक लेकर आऊंगा। अब क्लास तो हंस पड़ी, पर टीचर पता नहीं क्यों गुस्सा मान गया, या तो बीवी से लड़ के आया होगा। भाई उसने मुझे बीच क्लास में खड़ा करा और जलील करा चालीस मिनट। और मैं आपको बता दूं, जलील करने के भी ना तीन स्टेप होते हैं। पहला होता है कि आप ताली मारो और सामने वाला ताली ना मारे। दूसरा होता है कि आप गर्लफ्रेंड को उसकी गलती गिना रहे हो टेक्स्ट पे और वो सामने से ब्लॉक कर दें। और तीसरा होता है जब आपका इंटेंशन हो कि आप लोगों को हंसाना चाहते हो और टीचर गुस्सा मान जाए। उसने मुझे डांट दिया कि तू कुछ नहीं कर पाएगा लाइफ में, तेरे से कुछ नहीं होगा, तू बस हंसी मजाक करता है, तेरे से मस्ती करवा लो, पढ़ाई तुझसे होनी नहीं, तू मोची बनेगा।
ऐसा कुछ सुना दिया। अब छुट्टी हुई, मैं घर जा रहा था, तो वो ना दिमाग में मेरी चीज़ें चल रही थी सर की बातें, और मुझे बुरा इस बात से नहीं लगा कि उन्होंने मुझे बोला कि तू मोची बनेगा, उसमें कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत इस बात से कि सर ने ये कैसे बोल दिया कि मुझसे कुछ नहीं होगा लाइफ में। बस मेरा हो गया दिमाग गर्म। दो महीने बचे थे फाइनल एग्जाम्स आने में ट्वेल्थ के बोर्ड्स, मैंने कर दी सेल्फ स्टडी चालू। इतना पढ़ा इतना पढ़ा कि जिस लड़के को मैथ्स में तैंतीस नंबर लाने में पसीना छूट जाता था उसके आ गए नाइन्टी फाइव, इंग्लिश में आ गए नाइन्टी, मेरे टोटल ट्वेल्थ में आए एटी एट परसेंट। तो सोचो जिसको तैंतीस लाने में हालत खराब हो रही थी उसके आ गए एटी एट। उस दिन मुझे लगा कि हाँ पढ़ाई में मैंने कुछ उखाड़ा है। मन तो करा था उन्हीं सर के घर चला जाऊं कद्दू फ्लेवर केक लेके, लो सर खाओ, पर मैंने सर को माफ़ कर दिया। इंसान छोटे तो क्या हुआ, दिल तो बड़ा रख सकते हैं। तो इन सबसे मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि कैसे मैं दो महीने में तैंतीस परसेंट से एटी एट परसेंट पे चला गया, और इसका कारण जो मुझे ठोकर मिली, जो मेरे सर ने मुझे दी। तो ऐसे ही आपकी लाइफ में भी कुछ ना कुछ एक कारण मिलेगा, हजार में से एक कारण आपको पकड़ना है जो आपको आपकी मंजिल तक लेकर जाएगा। अच्छा तो चलो आगे चलते हैं। सब कुछ बढ़िया चल रहा था, अट्ठासी परसेंट की खुशी थी। मैं कॉलेज के अंदर एंटर करने ही वाला था, मेरे फादर का देहांत हो गया। और सीन ऐसा था कि हम घर में चार लोग बच गए। मम्मी हाउसवाइफ, भाई मेरी सीए की पढ़ाई कर रहे थे, बहन पढ़ाई कर रही थी और मैं कॉलेज की पढ़ाई चालू करने वाला था। हम किराए का घर चला रहे थे पापा की थोड़ी सेविंग से और भाई की पैंतीस सौ रुपये की स्टाइपेंड से जो आर्टिकलशिप में मिलती थी। तो इन्हीं पैंतीस सौ रुपये से हम गुजारा करते थे। मैं कॉलेज के अंदर जाता था, मेरे सभी यार दोस्त मेरे को याद है पनीर रोल खाते थे अस्सी रुपये का, मैं नहीं खाता था क्योंकि मेरे को दस रुपये की बस की टिकट लेनी होती थी। तो वो पैंतीस सौ रुपये बहुत ही एक लिमिटेड चीज़ है। और जो मैंने लाइफ देखी है वो देखी है ऐशो आराम वाली ज़िंदगी से, कैसे हम नीचे एकदम ज़ीरो तक आ गए। खैर मैं कॉलेज के अंदर गया, मैंने पढ़ाई करी BTech computer science Delhi university से, महाराजा अग्रसेन कॉलेज, और वहाँ मैं थिएटर करना चालू कर दिया क्योंकि मेरे को चुल थी ना स्कूल में, मैंने आपको बताया था। तो नाइन्थ के बाद वो बंद हो गया था क्योंकि कोर्स चेंज हो जाता है, क्लासेस नहीं आ जाती हैं, तो मना कर दिया था कि अब इस पर ध्यान मत लगाओ ज़्यादा क्योंकि साइंस ली है, थोड़ा पढ़ाई पे ध्यान दो। तो मेरा वापस से वो मन करा कि थिएटर करना है। अब जैसे तैसे एक इंट्रोवर्ट लड़का थिएटर में घुसा और मैं करता था नुक्कड़ नाटक। वहाँ तो हज़ारों की भीड़ होती है, अनजान लोग जिनके आगे आपको परफॉर्म करना होता है। तो पहला साल मैंने थिएटर करा और वहाँ पे मुझे इतना कॉन्फिडेंस नहीं मिला, मैं नहीं खुल पा रहा था। पर हुआ कुछ ऐसा कि मैं थैंक यू बोलता हूँ खुद को कि मैं अपने कंफर्ट जोन के बाहर आया और थिएटर करा, क्योंकि सेकंड ईयर के एंड तक आते आते मैं अब इंट्रोवर्ट रहा ही नहीं, क्योंकि सेकंड ईयर ने सब बदल दिया।
नुक्कड़ नाटक मेरे को ध्यान है, सेकेंड ईयर में पहला प्ले हमने करा था, राहगिरी होती थी कनॉट प्लेस में। वहाँ मेरा जो किरदार था वो था बंदर का और हमने प्ले करा था धर्म। उसका अगर आपको एक ओवरव्यू दूँ तो मैं एक बंदर था, जैसे हम पहले बंदर हुआ करते थे। तो चार लोग निकले, हिंदू बने, चार मुस्लिम, चार सिख, चार ईसाई और मैं बीच में बंदर। मैं कुछ नहीं बना क्योंकि मेरा धर्म अभी भी इंसानियत ही था। उस प्ले की इतनी वाहवाही हुई, इतना आगे बढ़े हम उस प्ले को लेकर कि पूरे दिल्ली यूनिवर्सिटी थिएटर सर्किट में मेरे को लोग पहचानने लग गए। मैं वो एक्ट करता था, लोग बहुत खुश होते थे, मेरे को बेस्ट एक्टर्स मिले इतने सारे, बहुत लोग जानने लग गए। तो जब मैं प्ले करता था तो मेरे को इतनी वाहवाही मिली कि मेरे को उस चीज़ का ना चस्का लग गया और मैं अब इंट्रोवर्ट रहा ही नहीं। वो मेरे अंदर का इंट्रोवर्ट धीरे धीरे ख़त्म होता रहा। और जो मैंने आपको बताया था ना कि मैं चार लोगों के आगे खुलता था, अब वो चार के आगे ज़ीरो लगते गए। अब मैं इंट्रोवर्ट हुई नहीं और मैं बहुत खुश हूँ कि मैं अपने कंफर्टेबल जोन से बाहर आया। अब मैं पिछले दो साल से इस फील्ड में हूँ, लोगों को वीडियोस बना के एंटरटेन करता हूँ। इन दो सालों में बहुत कुछ बदला। मैंने movie करी कानपुरिये मिर्ज़ापुर वाले मुन्ना भैया के साथ। मैंने टीवी ऐड करा टीवीएस बाइक का। अब सोच सकते हो मैं बाइक चलाऊंगा, ऐड कर दिया। मैंने गाना किया, मैंने काफ़ी सारे यूट्यूबर्स के साथ काम किया और अपना चैनल guddu bhaiya एक Million सब्सक्राइबर तक लेकर गया। अभी पिछले साल मैंने Instagram पे फ़नी Reels बनाना चालू करा दिल से पनीर पे, और वहाँ पे भी करीबन ढाई लाख फॉलोअर्स का साथ मिला। आपको याद है आ, मैं किराए के घर पे रहता था, अभी पाँच दिन पहले घर खरीद लिया। और कहते हैं ना लाइफ इज़ अ सर्कल. उस वक्त उस उम्र के बच्चे मेरा मजाक उड़ाते थे और आज वही उम्र के बच्चे मुझे देखते हैं और कहते हैं कि भैया आपकी वीडियोस देखते हैं, बहुत मज़ा आता है। उस वक्त मैं सोता था ऊपर वाले को कोस के कि क्यों मुझे ऐसा बनाया। आज मैं सोता हूँ thank you बोल के कि thank you आपने मुझे ऐसा बनाया। उस वक्त दुख था इस बात से कि मैं अलग हूँ, आज खुश हूँ इस बात से कि मैं अलग हूँ। ये सब हुआ क्यों, कैसे हुआ, मैंने कैसे किया, इसका बस एक ही रीज़न है, एफर्ट्स। एफर्ट्स डालना बहुत ज़रूरी है। ख्याली पुलाव का कोई स्वाद नहीं है, क्योंकि 40-50 साल बाद रिग्रेट में मत जीना कि काश मैं उस वक्त अटेम्प्ट दे दिया होता उस चीज़ का। और वैसे भी एफर्ट्स क्यों नहीं डालते? एफर्ट्स डालने में कोई नुकसान थोड़ी है। एफर्ट्स डालोगे, अगर जीत गए तो आपका कॉन्फिडेंस डबल होगा, और अगर आप हार गए तो आपका एक्सपीरियंस डबल होगा। There is nothing to lose, खोने के लिए कुछ नहीं है। तो एफर्ट्स ज़रूर डालो। ज़िंदगी आपको निचोड़ेगी, लेकिन याद रखना ज़िंदगी ने जिसे भी निचोड़ा है कुछ ना कुछ बनाकर ही छोड़ा है। इंतज़ार में मत रहना सही वक्त के, क्योंकि इंतज़ार करने वालों को उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। बस हिम्मत मत हारना, साहस रखना। कोई भी लक्ष्य मनुष्य के साहस से बड़ा नहीं होता। हारा वही है जो लड़ा नहीं होता। तो स्ट्रगल्स आएंगे, तैयार रहना। और ये जो स्ट्रगल है ना, ये नेगेटिव नहीं, पॉजिटिव वर्ड है। उलझने भी मीठी हो सकती हैं, यकीन ना आए तो जलेबियों से पूछिए।
और एंड में जब सब कुछ सही होगा ना, जब आप सोचोगे कि हाँ मैंने लाइफ में थोड़ा उखाड़ लिया, तो हाथ जोड़ के विनती है कि प्लीज़ अपने पाँव ज़मीन पर रखना, घमंड मत लेना किसी चीज़ का, क्योंकि सब यहीं रह जाना है। खुद को छत मत समझना, फर्श ही समझे रहना, क्योंकि बहुत घमंड था छत को छत होने का, एक मंजिल और बनी, छत फर्श हो गई।
अगर आप भी इस वीडियो के एंड तक पहुंच गए हैं तो मेरी तरह ही आप भी इंस्पायर ज़रूर हुए होंगे। आपको भी मोटिवेशन मिली होगी अपने सपनों को पूरा करने की। दोस्तों, सपने तो हम सभी देखते हैं, लेकिन हम में से कुछ ही लोग अपने सपनों को पूरा करने में सक्सेसफुल हो पाते हैं। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो भी इंसान अपने गोल्स को अचीव करने में सक्सेसफुल होता है, उन सभी में कुछ कॉमन Skills होती हैं, जैसे कि अच्छी कम्युनिकेशन Skills जो कि स्पोकन इंग्लिश से आती हैं। और दोस्तों, हम सभी इस स्किल को मास्टर करके अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकते हैं जोश Skills ऐप के साथ। इस ऐप में हम वन बाय वन वोकैबुलरी के नए वर्ड्स, ग्रामर प्रैक्टिसेस, रीडिंग और राइटिंग प्रैक्टिसेस के साथ-साथ अपने जैसे अन्य हजारों स्टूडेंट्स के साथ ऑनलाइन इंग्लिश में लाइव बात करके अपनी इंग्लिश को वर्ल्ड क्लास बना सकते हैं। आज ही अपनी सक्सेस की तरफ पहला कदम लें भारत के number one spoken English app Josh Skills के साथ।